सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। तो इस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं यामा की MT 125 के बारे में। MT 125 क्या इसमें हमें फीचर्स देखने को मिलते हैं, 125 सीसी में कौन सी ऐसी बाइक्स है जिनको कि ये ज़बरदस्त टक्कर दे सकती है और किस मामले में और कैसे, उन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। एंड MT 125 क्या इंडिया में आ सकती या फिर नहीं आएगी तो कब आएगी, नहीं आएगी तो क्यों नहीं आएगी, हर चीज़ के बारे में जो है इस आज की वीडियो में बात करूंगा। सो वीडियो को जो है एंड तक जरूर देख लेना ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से मिल जाए और फिर जो है कोई डाउट आपके मन में ना रहे। और रह भी जाए कोई डाउट तो नीचे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक दे दिया है, आप मेरे को जाके मैसेज कर देना, मैं आपको रिप्लाई जरूर दूंगा। सो बाकी चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। आपको बता दूं Yamaha MT 125 दिखने में जो है वैसे ही है जैसी अपनी MT 15 है, कुछ फ़र्क नहीं है, सेम वैसे ही दिखेगी जैसी MT 15 है। फीचर्स भी ऑलमोस्ट वही है, छोड़ के ABS को। ABS उसमें नहीं मिलता है, MT 15 में मिलता है। लेकिन यदि मैं इंटरनेशनल मार्केट के हिसाब से देखूं तो यहाँ पे जो है ABS आपको MT 15 में भी नहीं मिलता। तो इंटरनेशनल मार्केट में जो है ABS आपको ना MT 15 में और ना ही MT 125 में, किसी में भी नहीं मिलता है। लेकिन इंडियन मार्केट में क्या है कि 125 सीसी से ऊपर जितनी भी बाइक्स है उन सभी में कंपलसरी है ABS का होना। तो यहाँ पे देखो आपको इंडियन मार्केट में ये बाइक देखने को मिलती है तो ABS शायद ना देखने को मिले और ना ही मतलब ना ही देखने को मिलेगा, बिकॉज भाई क्यों ही देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे इंडियन मार्केट में 125 और जो है 125 सीसी नीचे वाली बाइक्स में कोई ज़रूरी नहीं है। तो यहाँ पे यामा ABS आपको नहीं देगा यदि इंडियन मार्केट में आती है तो। उसके बाद में जो है इस लाइटिंग सिस्टम इसका MT 15 वाला वही सेम। अब डिफरेंस क्या है उसके बारे में बात कर लेते हैं। डिफरेंस की बात करूँ तो इंटरनेशनल मार्केट में सिर्फ इंजन का फ़र्क है, इंडियन मार्केट में आती है तो इंजन का तो डिफरेंस हो गई। इसमें जो है आपको 125 सीसी का इंजन मिलता है, MT 15 में आपको 155 सीसी का, उसमें जो है इस आपको 155 सीसी वाले इंजन में मिलती है लगभग 18.6 bhp की पावर, और MT 125 में आपको मिलेगी लगभग 14 टू 15 bhp की पावर, जो कि काफ़ी ज़्यादा है इस इंजन के हिसाब से। और ये जो बाइक है ना MT 125, जो कि एक नेकेड स्ट्रीट फाइटर है, ये जो बाइक है एक ऐसी बाइक को टक्कर देती है जिसकी कीमत में हमें MT 15 देखने को मिल जाती है। और उसके अलावा आप साथ में जैकेट वगैरह, राइडिंग गियर्स वगैरह भी ले लोगे ना, तब भी जो है वो बाइक आपको मतलब सस्ती पड़ेगी उससे। अब कौन सी बाइक की बात कर रहा हूँ भाई, वो है ड्यूक 125। ड्यूक 125 से काफ़ी ज़्यादा सस्ती आती है अपनी MT 15, और उसी वजह से MT 15 की सेल्स होती है, क्योंकि भाई ड्यूक 125 वाला बंदा मेरे को नहीं लगता कि वो MT 15 को देखने के बाद, उसके फीचर्स देखने के बाद, उसको राइड करने के बाद ड्यूक 125 पे जाएगा। अभी इतना ही नहीं, यामा जो है ना अपनी मार्केट को डे बाय डे मतलब जो है बढ़ाता जा रहा है। कुछ ऐसे ऐसे प्रोडक्ट्स लॉन्च कर रहा है, कुछ ऐसे भी प्रोडक्ट्स हैं इनके जो कि मतलब बंदों को बहुत अच्छे लग रहे हैं, पब्लिक को पसंद आ रहे हैं, लेकिन एक दो ऐसे भी है जो कि इंडियन मार्केट में शायद सक्सेस ना हो फिलहाल टाइम पे, जैसे कि इनका एरोक्स वन ट्वेंटी, वन फिफ्टी फाइव है, तो वो जो स्कूटर है ना इंडियन मार्केट के हिसाब से आई थिंक वो अभी लॉन्च इन्होंने नहीं करना चाहिए था, क्योंकि कोई है ही नहीं उसकी टक्कर का, कौन जाएगा उसकी तरफ। अप्रिलिया वगैरह से टक्कर दे सकता है और उसी वजह से वो लॉन्च किया गया है, लेकिन अप्रिलिया को ही कोई नहीं पूछ रहा तो इसको कौन पूछेगा। तो वही है, ये जो स्कूटर है ना मेरे को लगता है ज़्यादा टाइम चलेगा, इसको डिसकंटिन्यू कर देंगे काफ़ी जल्द। लेकिन मेन आती है इस बात एम टी 125 की कि एम टी 125 को लेके आएंगे या नहीं लेके आएंगे। एम टी 125 जो है वैसे दिखने में काफ़ी अच्छी बाइक है, फीचर्स भी अच्छे हैं, वो प्राइस भी जो इंडियन मार्केट में आती है तो इसकी काफ़ी कम होगी, लगभग जो है एम टी 15 से 25 से 30 हज़ार सस्ती। कहने का मतलब है वन पॉइंट फोर्टी लैक्स तक ऑन रोड देखने को मिल जाएगी यदि इंडियन मार्केट में एम टी 125 आती है तो। तो अभी डाउट आपके मन में आ रहा होगा भाई यही बता दे कि आएगी नहीं आएगी, क्यों पका रहा है क्यों? तो भाई मैं आपको बता दूं एम टी 125 डेफिनेटली आएगी। क्यों? क्योंकि इसकी जो बड़ी बहन है या फिर जो है इसके साथ में चलने वाली जो बहन है इसकी आर वन आर वन टू फाइव वो आ रही है, तो ये क्यों नहीं आएगी? तो दोनों बाइक्स आएंगी इस इंडियन मार्केट में, लेकिन लॉन्च का कंफर्म नहीं है कि कब तक आएगी और कब तक नहीं आएगी। इतना कंफर्म है कि 2022 तक आपको देखने को मिल जाएगी, लेकिन मंथ कंफर्म नहीं है। लॉन्च तो है कंफर्म, लेकिन मंथ कंफर्म नहीं है कि कौन सा मंथ है, तो उसके लिए मैं भी कुछ नहीं बोलूँगा। मैं इतना ही बोलूँगा कि आप जो है एम टी 15 लेना यदि आप ड्यूक वगैरह की तरफ जा रहे हो, 125 वगैरह की तरफ, और या फिर जा रहे हो आप गाइस किसी और 125 सीसी की बाइक की तरफ, और तो नहीं, लेकिन मैं ये बोल सकता हूँ कि हाँ जिनका बजट है लगभग वन फिफ्टी, वन पॉइंट फिफ्टी लैक्स तक, वो इस बाइक के लिए वेट कर सकते हैं। और जो कि अभी नहीं ले रहे, अभी लाइक इलेवेंथ या ट्वेल्थ क्लास में है और उनको लेनी है भाई एक साल दो साल बाद, तो आप इसके लिए वेट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। माइलेज भी अच्छी मिलेगी, लगभग 50 से 60 तक की माइलेज, तो क्या दिक्कत है फिर, तो आप वेट कर सकते हो इसके लिए, डेफिनेटली आप जो इसके लिए जा सकते हो। सो बाकी इसी कुछ आज की वीडियो में, अभी कोई भी डाउट्स हो तो नीचे मेरे को कमेंट करो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you all guys.